देश के सबसे बड़े चोर, उचक्के और डक्यातों को उन्होंने अपनी पार्टी में शामिल कर लिए अगर ये चुनाव पी जीत गए मेर से लिखवा लो एफिडेविट के उपर थोड़े दिन के बाद मंता दीदी जेल में होगी तेजसभी आदफ जेल में होगा स्टैárृण साथ जेल के अंदर होगे हमारी पार्टी को कुचलने में, खतम करने में प्रधान मंत्री जी ने कोई कसर नी छोड़ी अग साथ हमारी पार्टी के चार टॉक के नेता जेल भेज दिये एक साथ अर्विन केजरीवा, मनीज सिसोधिया, संजे सिंग, सतिंदर जैन, बड़ी बड़ी पार्टियों के, अगर चार टॉप के नेता जेल चले जाएं, पार्टी खतम हो जाते हैं, आम आदमी पार्टी के चार टॉप के नेता इन्होंने जेल भेज दिया, उन्होंने सोचा कि पा पार्टी निया ये एक सोच है जितना ये खतम करना चाते हैं उतना ये बढ़ती जाती है ये करश करना चाते हैं प्रधान मंत्री जी आम आदमी पार्टी को जो लोग मोदी जी से मिलने जाते हैं वो कई लोग हमें भी जानते हैं वो बाहर आके हमें बताते हैं कि आपके बार केजरिवाल की और आम आदमी पार्टी की दस से पंदरा मिनिट बात करते हैं, उनको कहते हैं कि आने वाले समय के अंदर आम आदमी पार्टी ही देश को भविश्य देने वाली है, वो खुद भी मानते हैं, इसलिए वो चाहते हैं कि आज ही आम आदमी पार्टी को गढ़ने से रोका जाए इनको कुचल दिया जाए ये ताना शाहिए अगर उनको लगता है कि आम आदमी पार्टी आने वाले समय में बीजेपी को चैलेंज देने वाली है आप अच्छे काम करो आप देश को भविश्य दो आज आपकी सरकार एक इंदर के अंदर आप देश के लिए काम कर होगे आम आदमी पार्टी को कोई पूछेगा ही नहीं लेकिन आप कुछ काम नहीं करो और आदमी पार्टी को कुचल दो ये जमतंत्र नहीं है, ये इस देश की जमता पसम देनी करें इन्होंने आम आद्मी पार्टी को खुचलने में कोई कसर नी छोड़ी, छोटे से लोग हैं आम छोटी सी पार्टी है 75 साल के अंदर इस कदर किसी पार्टी को और कि उसके नेताओं को प्रताडित नहीं किया गया जिस तरह से प्रधानमंत्री मोधी जी ने आम आदमी पार्टी को प्रताडित करने की कोशिश किया मेरे को इन्होंने जेल भेज दिया प्रधानमंत्री जी कह रहे हैं ने ब्रश्टाचार से लड़ रहा हूं देश के सबसे बड़े चोर उचक्के और डक्यातों को इन्होंने अपनी पार्टी में शामिल कर लिया जिन लोगों को दस दिन पहले मोदी जी कहते थे 70,000 करोड का इसने घोटाला कर दिया थोड़े दिन के बाद उसी आदमी को अपनी पार्टी में शामिल करके किसी को दिप्ती सीम बना देते हैं और उनके सारे E.D. और C.B.I. के मामले खतम कर गते हैं और कहते हैं मैं भरष्टाचार से लड़ रहा हूँ मैं मोदी जी को कहना जाता हूँ भरष्टाचार से अगर लड़ाई लड़नी है तो केजरी वाल से सीखो प्रधान मंत्री जी भरष्टाचार के खिलाफ लड़ाई केजरी वाल में लड़ी है 2015 में जब दिल्ली में हमारी सरकार बनी थी हमारे एक मंत्री का एक ओडियो मेरे पास किसी ने वाटसअप कर दिया उस आठ्यो में मेरा मंत्री किसी दुकान वाले से 5 लाक रुपे मांँ रहा था किसी मीडिये वाले को नहीं पता था विपक्ष को नहीं पता था आप । लोगों को याद होगा मैंने अपने खुद मंत्री को CBI के हवाले कर दिया जेल बेज दिया था अपने मंत्री को यह होती है भरष्टाचार से खिलाफ बलाई था पंजाब के अंदर मेरा एक मंत्री मेरा एक मंत्री भरष्टाचार में मेरे को पता चला कि वो पैसे मांग रहा है वहाँ पे मान साहब ने उसको किसी को भी विपक्ष को नहीं पता था मीडिया को नहीं पता था हमने अपने मंत्री को उपा के जेल में भेज दिया तुम देश के सारे चोर चटके डकैतों को अपनी पार्टी में शामिल कर लो और केजरीवाल को जेन वेजदो और कहो मैं बृस्ताचार के खिलाफ लड़ रहा हूँ तो आप बृस्ताचार के खिलाफ नहीं लड़ रहे पर धान मंत्री जी आप देश मासियों को बेवकूब मत समझो देश बच्चे बच्चे के जुबान के उपर ओर रहा है कि सारे चोर चको को अपनी पार्टी में शामिल करके और एड़ी और सीबिया के सारे केस उनके रफा रफा करके केजरी वाल को क्यों गिरफतार किया केजरी वाल को गिरफतार करके उन्होंने एक मेसेज दिया है सारे देश को कि अगर मैं केजरी वाल को गिरफतार कर सकता हूं तो किसी को भी गिरफतार कर सकता हूं किसी कोई केस नहीं होगा कोई मामला नहीं होगा तब भी मैं तुमको गिरफतार कर सकता हूं एक बेहद खतरनाक मिशन चालू किया हुआ है प्रधान मंत्री जी ने बहुत ही खतरना देश वासियों को यह समझने की अब जब मैं बोलने जा रहा हूं समझने की जरूरत है उस मिशन का नाम है One Nation, One Leader देश के सारे नेताओं को खतम करना चाहते हैं मोदी जी और इसको दोस्तर के उपर इस मिशन को चला रहे हैं जितने विपक्ष के नेता हैं उनको जेल भेजेंगे और जितने बीजेपी के नेता हैं उनको सबको निप्टा देंगे उनकी राजनीती खतम करते जाएंगे उनको सबको निपडाते जाएंगे विपक्ष के अंदर आजिनों ने मनीज सिसोधिया को जेल बेज दिया, संजय सिंग को जेल बेज दिया, सतंदर जैन को जेल बेज दिया, केजरिवाल को जेल बेज दिया, हिमन सुरेन को जेल बेज दिया, मंता दीदी के कई मंत्रियों को स्टेलिन के कई मंत्रियों को जेल बेज दिया क्यरेला के सीम के पीछे पड़े हैं अगर ये चुनाव पी जीत गए मेर से लिखवा लो एफिडेविट के ऊपर थोड़े दिन के बाद मंता दीदी जेल में होंगी तेजस्वी आदफ जेल में होगा स्टेलिन साफ जेल के अगला किसका नंबर है जोगी आदित्यनाव अगर ये चुनाव जीत गए मेर से लिखवा लो दो महीने के अंदर उत्तर प्रदेश का मुख्य मंत्री बदन देंगे जोगी आदित्यनाव की राजनी की खतम करेंगे उनको भी निप्टा देंगे यही ताना शाही है दोस्तों वन नेशन वन लीड हमारा देश बहुत महान है चार हजार पांच हजार साल पुराना हमारा देश है इसके पहले मिछले चार हजार साल में कई मौके आए जब इस देश के ओपर ताना शाहों ने कबजा करने की कोशिश की लेकिन हमारे देश के लोगों ने उन ताना शाहों का तखता उखार के प्रेक दिया जब जब हमारे देश में ऐसा मौका आया कि ताना शाह ने उनारे देश के ओपर गब्जा करने की कोशिश की इस देश की जनता ने उसका तखता उखाड़ के प्रेक दिया आज एक तानाशाह इस देश से जंतंत्र खतम करना चाहता है मैं पूरे तन्मंद धन्से लड़ रहा हूं, संगर्श कर रहा हूं उस तानाशाह के खिलाफ 140 करोड लोगों का साथ चाहता हूं मेरे हम क्या करने से नहीं हो गा 140 आज में आप लोगों से भीख मांगने के लिए आया हूँ 140 करोड़ लोगों से 140 करोड़ लोगों से भीख मांगने के लिए आया हूँ मेरे देश को बचा लो मेरे भारत वर्ष को बचा लो मेरे भारत वर्ष को बचा लो मेरे भारत वर्ष को मैं सुप्रीम कोर्ट का बहुत बहुत शुक्रियादा करना चाहता हूँ उन्होंने किस दिन दिये हैं एक एक दिन में 24 घंटे हैं मैं एक दिन में 24 में से 36 घंटे काम करूँगा पुरे देश बरने गूमूँगा इस ताने शाही को रोखने के लिए दोस्तों जितनी मेरे अंदर ताकत है मेरे सब कुछ कुर्बाने देश के लिए मेरे तन मन धन सब कुछ कुर्बाने मेरे देश के लिए मेरे खून का एक एक कत्रा मेरे देश के लिए मेरे शरीर का एक एक कत्रा मेरी जिंदगी का एक एक पल मेरे देश के लिए मेरे देश को दचाने के लिए मैं पूरे देश में जाओंगा दोस्ते अब एक बहुत महत्वपून बात करने जा रहा हूं उसको ध्यान से सुनना ये लोग इंडिया गठवंदन से पूछते हैं आपका प्रधान मंतरी कौन होगा मैं बीजेपी से पूछता हूँ आपका प्रधान मंतरी कौन होगा आप लोग सोच रहे होंगे केज्जी वाल क्या बात कर रहा है मोदी जी होगे नहीं मोदी जी अगले साल 17 सितंबर को 75 साल के हो रहे हैं बीजेपी के अंदर मोदी जी ने 2014 में मोदी जी खुद ने रूल बनाया था कि बीजेपी के अंदर जो भी 75 साल कोगा उसको रिटायर कर दिया जाएगा सबसे पहले आडवाई जी को रिटायर किया गया उसके प्याद मोडली मरोर जोशी जी को रिटायर किया गया फिर सुमित्रा महाजन को रिटायर किया गया फिर यश्वन सिना को रिटायर किया गया अब मोडी जी अगले साल 17 सितंबर को रिटायर होने वाले हैं तो मैं भीजे भीजे पूछना जाता हूँ तो आपका प्रधानमंत्री का दाविदार कौन है दोस्तों अगले साल 17 सितंबर तक अगर इनकी सरकार बनी तो उस पे भी आऊंगा मैं अगर इनकी सरकार बनी तो पहले अगले दो महीने में योगी जी को निपताएंगे ये और उसके बाद मोदी जी के सबसे खास अमिच्छा को ये प्रधानमंत्री बनाएंगे तो मैं लोगों को देश के लोगों को अगाह करना चाहता हूँ मोदी जी अपने लिए वोट नहीं मांग रहे कि कौने पूछ जाता हूं मोदीय जी चीस और अमिच्छा जी से ये मोदी की कारंटी पूरी कौन करेंगा क्या अमिच्छ अमीच्छ मोदी की खारंटी पूरी करेंगे जब आप अगर जो जो वैसे तो मेरे को लगता मैं भी आँगा उसके ओपर मुझे नहीं लगता इनकी सरकार बन रही है लेकिन जो जब बीजेपी को वोट देने जाएं वो ये सोच के जाना कि आप मोदी जी के नाम पर वोट नहीं दे रहें आप अमिच्छा के नाम पर वोट दे रहें अब एक खुश खबरी है आप लोगों के लिए अब एक खुश खबरी है सब को बता दे ना जो मैंने बाते कहीं है बड़ी सोच समझ के कहीं है वहां बैठके यही सोच रह था कचास दिन से दोस्तो पूरे देश के मेरे को बाहर निकले हुए बीस घंटे हो गए इन बीस घंटों के अंदर भी मैंने रात भर मैं जन्ता से बात कर रहा था लोगों से फोन कर रहा था पिछले बीस घंटे में मैंने जो बातचीत करिये कई बड़े बड़े एक्सपर्ट से बात की चुनाव विशलेशकों से बात की से बात की जन्ता से बात की फोन पे लोगों से मेरा अपना आखनन है कि चार जून के बाद इनकी सरकार नहीं बंगरी मोगी सरकार नहीं करनाटक में कम हो रही है बंगाल में कम हो रही है जारखंड में कम हो रही है बढ़ का रही है यूपी में कम हो रही है बढ़ का रही है बढ़ एक भी जगे कि सीटें में पढ़ रही है अब मेरा अपना मानने और सक्ता बजार में भी मभववच्ह चल रहा है इनकी 220-230 के बीच मुझी सरकार नहीं बन रही है कैंद्र ने इंडिया गठवन्दन की सरकार बन रही है आम आदमी पार्टी उस सरकार का हिस्सा होगी दिली को पूर्ण रज दिलाएंगे दिल्लि का LG। लोगों का LG होगा, दिल्लि का LG। दिल्लि वालों का LG होगा, गुजराप से आया हूए अब HUMAN. दिल्लि के लोगों लोगों का LG होगा दिल्लि के लोगों का witness है. इक और पॉइंट है। १ुज्य। जब मैं जेल के अंदर था। तो कुछ लोगों ने यह मुद्दा उठाया केजरिवाल सी एंपत से स्तीफा क्यों नहीं देता हूं दोस्तों केजरिवाल को कभी किसी पद का लालच नहीं हुआ मैं अब मंत्री मुख्य मंत्री परदान मंत्री ये सब बने नहीं आया हूं कि income tax में commissioner की नावगरी करता था कमिशनर की नावगरी छोड़के दिली की छुग्यों के अंदर एक नी दो नी तीन नी था साल तक मैंने दिली की जुग्यों के अंदर का किया हूं सुंदर नगरी और नंगर की जुग्यों कर हूं Pat कि नौकरी छोड़के जब मेरे को दिल्ली की जन्ता ने पहली बार सीम बनाया असूलों के उपर 49 दिन के अंदर सीम पत्से इस्तीफा दे लिया था एक चपरासी की नौकरी कोई नी छोड़ता सीम बनने के लिए लोग अपना दाया हाथ कटाने के लिये तैयार होते हैं मैंने खुद से अपने आप सीम की कुर्शी को लात مार दी थी 69 दिन के अंदर मेरे लिए सीम पत इंपोर्टन नी ए है आज मैंने CM पत्स से इस्तीफा क्यों नहीं दिया जेल जाने के बाद दोस्तों पिछले 75 साल में भारत वर्ष में इतने राज्यों के चुना हुए इतने राज्यों के चुना हुए दिल्ली के अंदर सबसे एतिहासिक बहुमत से आम आदमी पार्टी जीती 55-56% एक बार 67 सीट एक बार 62 सीट इतने भारी बहुमत से आज तक कोई राज्यों की सरकार 75 साल में नहीं जीती इतने भारी बहुमत से जीतने के बागजूद जूटा केस अब उनको पता है वो हमें हरा नहीं सकते दिल्ली के अंदर उन्हें पता अगले 20 साल तक तो उन्हें एक शड्यंत्र रचा राजनेतिक शड्यंत्र रचा केज्रिवाल को जूटे केस में जेल भेज दो केज्रिवाल को इस्तीफा देना पड़ेगा केज्रिवाल की सरकार गिर जाए उन्हें एक शड्यंत्र रचा मैंने कम मैं भी इस्तीफा नहीं दूगा तुम अगर जनतंत्र को जेल में कैद करोगे तो जनतंत्र जेल से चलाके दिखाएंगे दोस्ते सरकार भी जेल से चलाके दिखाएंगे कता इस्तीफा तुमारे ट्रैक्ट में फसने वाले नहीं है ये अगर हेमन सुरेन साथ को भी इस्तिफा नहीं देना चाहिए था जेल से सरकार चलानी चाहिए अगर हमने स्तिफा दे दिया ये तो बड़ा अच्छा इनके लिए है जिस राज्य के अंदर ये चुनाव हारेंगे उसके मुख्यमंतरी को पकड़ की जेल में डाल दो सरकार गिरा दो उसके मुख्यमंतरी को पकड़ की जेल में डाल दो सरकार आज मैं अगर दिल्ली की जेल के अंदर रहके दिल्ली की जेल से स्तिफा नहीं दे रहा वो इस ताना शाही के खिलाफ संघर्ष कर रहा हूं इसको समझ लेना है केज रिवाल को किसी पद का लालच नहीं है सौ सीम की कुर्सी देश के नाम कुर्बान है मुझे पदा चला मेरे जेल जाने से बहुत लोग भावो क्यों खासकर मेरी माँ बहने महिलाएं बहुत रोई कई उने बहुत मन्यते मांगी मैं सब का बहुत बहुत शुक्रियादा करना चाहता हूं जिन लोगों ने अपनी दुआएं करोडों करोडों लोगों ने अपनी दुआएं बेजी है पूरी दुनिया भर से करोडों लोगों ने दुआएं बेजी उन्हें के आशिर्वात का कमाल है कि आज मैं आप लोगों के बीच में हूँ, आप लोग सब लोग सुखी रहें, देश खुब तरक्की करें, भले भूले आप सब लोग खुब खुश रहें, ऐसी मेरी प्रभू से इच्छा है, भारत माता की!